ये ये करके दिखाओ, ये फिर ये, अब ये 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 करके दिखाओ, ये करके दिखाओ, चलो ये करके दिखाओ।
सब्सक्राइब कीजिए मिशन एएलपी चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले वीडियो पाने के लिए।
हाय गाइस, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आपका अपना चैनल मिशन एएलपी में। आज हम लोग डिस्कस करेंगे Percentage के बारे में। तो चलिए बिना लेट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्रतिशत प्रतिशत को प्राय हम लोग ऐसे सूचित करते हैं। प्रतिशत का मतलब क्या होता है? वन बाई हंड्रेड, यानी प्रतिशत इक्वल टू हम कह सकते हैं प्रति सौ। कुछ लोगों की ये शिकायत थी कि सर आप हिंदी में नहीं पढ़ाते, तो आज मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको हिंदी में भी बता दूँ ताकि चीज़ें अच्छी तरह से कवर हो पाएँ। जब भी आपको प्रतिशत के बारे में पूछा जाए तो आपका आंसर होगा सौ में कितना। अगर मैं बात करता हूँ पाँच प्रतिशत, इसका मतलब हो गया सौ में पाँच। अगर मैं बोलता हूँ थर्टी फाइव प्रतिशत, तो इसका मतलब सौ में कितना हो गया पैंतीस। यानी कि प्रतिशत में हम कैसे लिखते हैं, पैंतीस प्रतिशत इक्वल टू पैंतीस बट्टा सौ, यानी सौ में कितना पैंतीस। इसी तरह से अगर सौ में पैंतीस है तो ये दो सौ में कितना हो जाएगा, दो सौ में सत्तर। इसी तरह से अगर हम बोले चार सौ में कितना हो जाएगा, तो चार सौ में सत्तर का भी दो गुना कर देंगे एक सौ चालीस। बस यही trick आप लोगों को इसमें याद रखना है। यानी कि अगर सौ में पैंतीस है तो दो सौ में सत्तर हो जाएगा, चार सौ में एक सौ चालीस हो जाएगा। पचास में कितना होगा, पचास में इसका भी हाफ कर देंगे साढ़े सत्रह। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आप लोग नोट कर लीजिए, प्रतिशत का मतलब प्रति सौ। अब देखिए प्रतिशत से कैसे हम लोग भिन्न में बदलेंगे, यानी कि percentage to fraction, percentage to fraction. तो अगर पाँच प्रतिशत रहेगा तो प्रतिशत के बदले में हम कितना लगाते हैं, पाँच बटा सौ, और इसको अगर हम काटेंगे एक बटा बीस, यानी एक बटा बीस। ये हो गया हमारा, ये प्रतिशत के रूप में है और ये फ्रैक्शन के रूप में है, भिन्न के रूप में। पाँच प्रतिशत का मतलब एक बटा बीस। इसी तरह से आपसे पूछा जाए दो प्रतिशत बराबर क्या होता है, तो दो बटा सौ, यानी कि एक बटा पचास। यानी अगर प्रतिशत से हमें भिन्न में बदलना हो, percentage to fraction, we multiply we divide by hundred. यानी कि जब प्रतिशत से हमें भिन्न Percent से फ्रैक्शन में चेंज करना हो तो हम लोग सिंपली नंबर को क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे हंड्रेड से। इसी तरह से उल्टा मान लीजिए कि फ्रैक्शन में दिया हुआ है, फ्रैक्शन में दिया हुआ है, भिन्न में दिया हुआ है, तो हम लोग कैसे प्रतिशत में चेंज कर पाएंगे, फ्रैक्शन to percentage, यानी कि मान लीजिए फोर बाई फाइव है, चेंज this into percentage, और इसको प्रतिशत में बदलिए। तो सिंपली क्या करना है, जब भी आपको प्रतिशत में बदलना हो इसको हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई कर लीजिए, ठीक है। यानी कि फाइव से ट्वेंटी बाद में और ये अस्सी प्रतिशत, यानी अस्सी प्रतिशत बराबर चार बटा पाँच और चार बटा पाँच बराबर अस्सी प्रतिशत। चलिए ये बहुत ही काम की चीज़ है, हम लोग आगे बढ़ते हैं, कैसे प्रतिशत के और भी क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। अब आपको पूछा जाता है और fifteen percent of one hundred is equal to what, यानी कि सौ का पंद्रह प्रतिशत क्या होगा, क्या होगा गाइस, ये क्या है? तो सिंपल सी बात है, क्या करना है, अगर हम यहाँ से सॉल्व करें फिफ्टीन पंद्रह प्रतिशत का मतलब हो, हो गया नीचे में सौ, ऑफ का मतलब का यानी का का मीन्स गुना पंद्रह, सॉरी सौ, ठीक है गाइस, सौ सौ कट गया, मतलब कितना हो गया पंद्रह, यानी सौ का पंद्रह प्रतिशत कितना होगा, पंद्रह होगा। इसी तरह से हम लोग देखते हैं तीस प्रतिशत of four by five of sixty, यानी तीस चार साठ का चार बटा पाँच का तीस प्रतिशत कितना होगा, तो तीस प्रतिशत के बदले में नीचे में सौ आएगा, ऑफ का मतलब गुना चार बटा पाँच, ऑफ का मतलब गुना और ये साठ, जो कटेगा उसको काट देना, फाइव से सिक्स बार पाँच छः तीस, एक जीरो एक जीरो कट रहा है हमारा। अब आ गया, इसको गुना कर लेते हैं, छः चक चौबीस और यहाँ कट रहा है पाँच और यहाँ तीन, और चौबीस दिया बहत्तर, बहत्तर बटा पाँच। आप चाहें तो इसे दशमलव में पॉइंट में ला सकते हैं और नहीं भी ला सकते। गाइस पॉइंट में लाने का सबसे बढ़िया trick क्या है कि इसको हम लोग नीचे दस ही रहने देते तो बेटर रहता है। देखिए बहत्तर दूना कितना हो गया एक सौ चौवालीस और नीचे में आ गया दस, यानी कि दस अगर हटाएंगे तो ये पॉइंट यहाँ चला जाएगा, यानी आ गया चौदह पॉइंट चार, ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है गाइस, आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन और देखते हैं, एकदम सिंपल सा question, what percent of forty is thirty. आपसे पूछा गया है what percent of forty is thirty, यानी कि चालीस का कितना प्रतिशत तीस होगा। ठीक है, तो इसको सॉल्व करने, अप्रोच करने का तरीका ये क्या है कि सिंपल सी बात है, formula quantity by total quantity into hundred, यानी quantity by total quantity into hundred. हम लोग ये तरीका अपना लेंगे। क्वांटिटी कितना दिया, किसको चेंज करना है प्रतिशत में, तो तीस को। टोटल क्वांटिटी कितना दिया हुआ है, चालीस गुना सौ। ओके गाइस, एक जीरो एक जीरो कट गया, चालीस पच्चीस और पचहत्तर, यानी कि कितना प्रतिशत आ गया, प्रतिशत हमसे पूछा गया था, ठीक है। यानी कि जो मान दिया हुआ रहेगा, मान बटा पूरा मान गुना सौ आ जाएगा हमारा प्रतिशत में। अगर ये तरीका आप लोग नहीं चाहते तो कोई बात नहीं, इसे हम हटा देते हैं, नहीं समझ में आया कोई बात नहीं। देखिए वाट का मतलब क्या मान लेंगे, एक्स, कोई कुछ भी तो आंसर होगा ना, तो let the number be x, यानी एक्स, प्रतिशत को यहीं छोड़ देते हैं, या फिर प्रतिशत का मतलब कितना होता है, नीचे में सौ, ऑफ का मतलब गुना ये चालीस, और इज का मतलब होता है बराबर, बराबर तीस। ठीक है गाइस, अब देखिए एक जीरो एक जीरो कट रहा है हमारा, और दस का आधा पाँच, ये दो। अब x बराबर कितना निकल जाएगा, ये पाँच अभी नीचे में उधर जाके गुना में हो जाएगा, तीस गुना पाँच, और दो कहाँ आ जाएगा भागा में, दो से पंद्रह बार में, पचहत्तर परसेंट आंसर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आपको नहीं समझ में आया वीडियो पॉज करके आप देख लीजिए, इसको बार बार कोशिश कीजिए समझने का, डेफिनेटली समझ में आएगा। क्यों नहीं समझ में आएगा, ये Maths हमारा है, Maths बस समझ की फेर है, हम लोग इसमें आगे बढ़ेंगे और जीत हासिल करेंगे ही। अब बोला जाता है अगला क्वेश्चन, और number is increased from twenty to twenty five, calculate the percentage increase in the number. <coughs> Sorry, एक नंबर क्या है, एक संख्या जो है बीस से बढ़कर पच्चीस हो जाती है, तो आपको बताना है कि आखिर ये कितना प्रतिशत बढ़ गई। तो आगे बढ़ते हैं। देखिए यहां से हम लोग कोशिश करेंगे कम से कम pen यूज करने का। ये संख्या पहले कितनी थी, बीस, अभी बढ़कर कितना हो गई है, पच्चीस, यानी कि कुल मिलाकर हम देखें तो पांच बढ़ गई है। पहले बीस थी, अब पांच बढ़ करके पच्चीस हो गई है। तो गाइस आपको अगर इसी percentage में चेंज करना है तो यानी कि बीस से कितना बढ़ गई है, पांच, तो जिससे बढ़ गई है उसको आप यहाँ नीचे लिख दीजिए, कितना बढ़ी है, पांच, यानी बीस में पांच बढ़ गई है। और इसको प्रतिशत में चेंज करने के लिए क्या करते हैं, सौ प्रतिशत से मल्टीप्लाई, यानी सिंपल से यहाँ पे चेक किया पांच बढ़ी है और जो शुरुआती वैल्यू था उसको हमने नीचे रखा, यानी पांच बटा बीस गुना सौ, पांच चौका बीस, चार से पच्चीस वाला, यानी पच्चीस प्रतिशत आंसर। ठीक है, यहां से भी डायरेक्ट कर सकते हैं, बीस से पच्चीस यानी पांच बढ़ा, किसके तुलना में पांच बढ़ा, बीस के तुलना में, तो पांच बटा बीस गुना सौ। अगर आपसे पूछा जाए ये वाला पच्चीस जो है और यहाँ पे डिक्रीज कर दें हम, डिक्रीज पच्चीस टू ट्वेंटी, तब क्या होगा? यानी एक संख्या जो है पच्चीस से घटकर बीस हो गई, यानी पांच कम हो गई। किसके तुलना में पांच कम हो गई? पच्चीस की तुलना में। तो सिंपल सी बात है, पांच कम हो गई यानी पांच किसकी तुलना में? पच्चीस की तुलना में, पच्चीस गुना सौ, यहाँ पे डिक्रीज होगा, यानी चूंकि वैल्यू तो कम हो गई ना, तो फाइव फाइव जा और फाइव ट्वेंटी जा, बीस परसेंट। कितनी कम हो गई? बीस प्रतिशत। जब उस समय था तो कितना था, बढ़ गया था पच्चीस प्रतिशत। तो इसको आप लोग वीडियो पॉज करके अच्छे से देख लें, जिनको नहीं समझ में आया I guarantee you कि आप लोग इसको समझेंगे। ओके, आगे क्वेश्चन, आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हम लोग क्वेश्चन के माध्यम से ही सारे Percentage के कंसेप्ट को सॉल्व कर लेंगे और देखेंगे वीडियो देखने के बाद आप बिना pen के कैसे तुरंत क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाते हैं। Percentage सिर्फ और सिर्फ Percentage में ही मदद नहीं करेगा, इससे आपका प्रॉफिट और लॉस का क्वेश्चन भी बनेगा, सिंपल इंटरेस्ट का भी क्वेश्चन बनेगा और बहुत सारे तमाम रेशियो के क्वेश्चन भी बनाए जा सकते हैं इससे। बस बस आपको Percentage का समझना होगा। आगे बढ़ते हैं। Ram's salary is increased by twenty percent if his initial salary is four thousand, calculate calculate his new salary. यानी अभी बताया गया आपको राम की सैलरी कितनी बढ़ गई है, बीस प्रतिशत बढ़ गई है। तो अगर उसकी शुरुआती सैलरी, शुरुआती इनकम चार हजार था, तो अब बीस परसेंट बढ़ने के बाद उसकी जो न्यू सैलरी होगी वो कितनी होगी, आपको कैलकुलेट करना है। तो गाइस मैं एक की आप लोग को बता दे रहा हूं, किसी का भी दस परसेंट अगर निकालना हो आपको, किसी का भी दस परसेंट अगर निकालना हो तो सिंपल आप उसमें से एक जीरो हटा दीजिए। जैसे पांच हजार का दस प्रतिशत कितना होगा, तो पांच सौ होगा। चालीस रुपए का दस प्रतिशत कितना होगा, तो एक जीरो हटा दीजिए, चार होगा। एक हजार का दस प्रतिशत कितना होगा, तो सौ होगा। वैसे भी निकालना बहुत आसान है, जैसे मैं बोलूं एक हजार का दस प्रतिशत यानी एक हजार का इस गुना प्रतिशत सौ, दो जीरो दो जीरो कट गया, सौ आ गया। यानी किसी का भी अगर दस प्रतिशत आपको निकालना हो तो क्या करेंगे आप, एक जीरो हटा देंगे। मान लीजिए इन the case zero उसमें नहीं है, आपसे पूछा जाए चौवालीस का दस प्रतिशत क्या होगा, तो बस यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा, यानी चार पॉइंट चार। आपसे पूछेगा इसका दस प्रतिशत कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे जीरो नहीं, आप यहाँ पे दशमलव बैठा दीजिए, यानी छप्पन पॉइंट पांच। दस प्रतिशत निकालना बहुत ही आसान है। अगर हमारे पास दस प्रतिशत है तो भी हम पांच प्रतिशत निकाल पाएंगे। जैसे कि आपसे पूछ दिया जाए, चलिए चौवालीस का पांच प्रतिशत कितना होगा, तो चौवालीस का दस प्रतिशत चार पॉइंट चार हो रहा है, पांच प्रतिशत इसका आधा होगा यानी दो पॉइंट दो। ओके गाइस, इसी तरह से इसका भी हम लोग बोल दिए पांच सौ पैंसठ का पांच प्रतिशत निकालिए, तो कैसे निकालेंगे पांच सौ पैंसठ का पांच प्रतिशत, यानी कि देखिए दस प्रतिशत आ गया छप्पन पॉइंट पांच और इसका पांच प्रतिशत निकालना है, मतलब इसका अब हमें क्या चाहिए, आधा चाहिए, आधा। तो इसका आधा करने के लिए क्या करते हैं, दो से हम लोग भाग दे देते हैं। तो देखिए कितना हम लोग कट जाएगा, दो से दो दूना चार, दो अट्ठी सोलह, यहाँ पॉइंट का पॉइंट, फिर दो दूना चार, दस आए, दो पच्चीस दस, यानी अट्ठाईस पॉइंट दो पाँच, पाँच प्रतिशत में निकल गया। अगर आपसे पूछ दिया जाए पंद्रह प्रतिशत कितना होगा पाँच सौ पैंसठ का, तो दस प्रतिशत छप्पन पॉइंट पाँच और पाँच प्रतिशत अट्ठाईस पॉइंट दो पाँच, दोनों को जोड़ देंगे, आ जाएगा पंद्रह प्रतिशत भी। बीस प्रतिशत पूछे, तीस प्रतिशत पूछे, आप लोग ऐसे ही गुना करके निकाल दीजिए। बहुत ही यूजफुल मेथड है, बहुत ही काम का फॉर्मूला है ये, बहुत ही काम का तरीका है, आप इसे याद रखेंगे। अब देखिए जैसे यहाँ पे बोला चार हजार का बीस प्रतिशत, यानी कि जो राम की सैलरी थी पहले वो चार हजार थी, अब जाकर बीस प्रतिशत बढ़ गई है, मतलब चार हजार का बीस प्रतिशत निकालना और हमें बढ़ा देना है। क्या करना है, चार हजार का बीस प्रतिशत निकालना और हमें बढ़ा देना है। तो चार हजार का दस प्रतिशत कितना होगा, सिंपली आप एक जीरो यहां से हटा दीजिए, चार सौ, दस प्रतिशत निकल गया, लेकिन बढ़ा कितना है, बीस प्रतिशत। तो दस प्रतिशत अगर चार सौ है, दस प्रतिशत अगर चार सौ है तो बीस प्रतिशत कितना होगा, इधर दो गुना हुआ तो इधर भी दो गुना, आठ सौ हो जाएगा। यानी कि राम की सैलरी अगर बीस प्रतिशत बढ़ती है, इसका मतलब उसकी सैलरी कितनी बढ़ती है, आठ सौ, पहले चार हजार थी, तो अब आंसर हो जाएगा अड़तालीस सौ। No need to solve, no need to use pen और कॉपी, सिंपल चार हजार का दस प्रतिशत चार सौ, सो बीस प्रतिशत आठ सौ, यानी कि चार हजार में आठ सौ जोड़ेंगे अड़तालीस सौ। ओके गाइस, अगला क्वेश्चन देखते हैं। The population of a town is four five six nine eight two zero. If it increases to thirty percent, if it increases to thirty percent, then what will be its new population?
यानी कि कहा जा रहा है कि एक शहर की जो जनसंख्या है वो पैंतालीस लाख उनहत्तर हजार आठ सौ बीस है, और अगर ये पॉपुलेशन तीस प्रतिशत बढ़ जाती है तो फिर न्यू जो पॉपुलेशन होगी कितना होगी। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर यहाँ बोला जा रहा है पहले इतनी थी, अब तीस प्रतिशत बढ़ गई है, मतलब तीस प्रतिशत कितना होगा वो हमें निकाल के इसी में बढ़ा देना है, बढ़ा देना है मतलब जोड़ देना है। तो सबसे पहले हम लोग इसका तीस प्रतिशत निकालते हैं। आपके पास दो तरीका है तीस प्रतिशत निकालने के लिए, या तो इसका आप दस प्रतिशत निकालिए और तीन से गुना कर दीजिए, या फिर इसका डायरेक्ट तीस प्रतिशत निकाल दीजिए। तो देखिए अगर हम लोग डायरेक्ट भी तीस प्रतिशत निकाल देते हैं तो वो भी इतना इतना का तीस प्रतिशत तीस बटा सौ, ठीक है, एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो, तीन से गुना कर लेते हैं हम लोग इसको, तीन दूना छः, तीन और चौबीस का चार हाथ में दो, तीन नौ सत्ताईस, दो उनतीस का नौ हाथ में दो, तीन छः अठारह, दो बीस का जीरो हाथ में दो, और तीन पच्चीस पंद्रह और सत्रह का सात हाथ में एक, तीन चौ बारह और एक तेरह, यानी कि कुछ इस तरह से तेरह लाख सत्तर हजार नौ सौ छियालीस तीस प्रतिशत निकल गया। हम लोग और भी तरीका क्या कर सकते थे, इसका दस प्रतिशत निकालते, ये लगभग आ जाता है आपका चार लाख छप्पन हजार नौ सौ बेरासी, इसको तीन से गुना कर देते तीस प्रतिशत निकल जाता है, ठीक है। लेकिन हम लोग यहाँ pen का यूज इसलिए कर लेंगे क्योंकि ये बहुत बड़ी संख्या है, जनरली क्वेश्चन ऐसा देता ही नहीं है, फिर भी मैं आपको सॉल्व करके बता रहा हूँ कि इन the case अगर ऐसा रहता है तो क्या करेंगे। सिंपल इसका तीस प्रतिशत हमने निकाल लिया, अब बाकी क्या करना है, इसमें जोड़ देना है। तो इसका तीस प्रतिशत हमने निकाल लिया, ये कुछ इतना है। अब इसको किसमें जोड़ देना है, पहले वाले पॉपुलेशन में। तीस प्रतिशत बढ़ा मतलब तेरह लाख सत्तर हजार नौ सौ छियालीस बढ़ गया। अब जोड़ देते हैं दोनों को, ठीक है, कितना आ जाएगा, छह और जीरो, सॉरी छह चार दो छह, अब नौ और आठ सत्रह का सात हाथ में एक, नौ और एक दस का जीरो हाथ में एक, सात छः तेरह चौदह का चार हाथ में एक, पाँच तीन आठ और एक नौ और चार एक पाँच। ये देखिए गाइस पॉपुलेशन इतना बढ़ गया है, यानी उनसठ लाख चालीस हजार सात सौ छियासठ हो गया। ये हमारा न्यू पॉपुलेशन है तीस प्रतिशत बढ़ने के बाद, यानी तीस प्रतिशत बढ़ा मतलब इतना बढ़ा। ओके गाइस, आइए क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। अगेन एक क्वेश्चन और लेते हैं पॉपुलेशन वाला। The population of a town is पंद्रह हजार। If it increases ten percent every year, if it increases ten percent every year, then calculate the population before two years. Okay guys, थोड़ा सा टफ लग रहा होगा, फिर भी देखिए कितना आसानी से ये सॉल्व हो जाएगा। अभी का जो पॉपुलेशन दिया हुआ है इस शहर का, यानी अभी की जनसंख्या पंद्रह हजार है और ये हर एक साल दस प्रतिशत बढ़ जाती है। तो हमसे पूछी है कि पहले दो साल में, पिछला दो साल, दूसरा साल का जो पॉपुलेशन था वो बताइए, अगला दो साल का नहीं पूछ रहा। अगर अगला दो साल का अगर हमें पूछता तो हम जानते हैं कि इसका पहले दस प्रतिशत बढ़ेगी पहला साल, फिर जितना वैल्यू आ जाएगी उसका दस प्रतिशत बढ़ेगी। कुछ लोग इसको क्या करेंगे, दो साल का पूछ रहा है तो दस दुना बीस प्रतिशत होगा, इसको बीस प्रतिशत निकालेंगे जोड़ देंगे। नहीं, अगर हमसे दो साल बाद का पूछती तो हम क्या करेंगे, पंद्रह हजार का दस प्रतिशत निकालेंगे, इसमें ऐड करेंगे और अब इसका दस प्रतिशत बढ़ाएंगे। तो पहले हम लोग इसको देखते हैं, फिर आगे हम लोग देखते हैं। यहाँ दिया गया अभी का पॉपुलेशन पंद्रह हजार, दस प्रतिशत हर एक साल बढ़ रही है। तो हम लोग कुछ भी करेंगे, पहले मान लेते हैं solution, let population before two years, यानी कि दो साल पहले पॉपुलेशन कितना मान लेंगे हम लोग, सौ मान लेंगे। कितना मान लेंगे, सौ। ठीक है, सौ अगर था दो साल पहले पॉपुलेशन, तो कितना बढ़ा है हर एक साल, दस प्रतिशत। तो सौ में अगर हम लोग दस प्रतिशत बढ़ाएंगे, दस प्रतिशत बढ़ाएंगे मतलब कितना बढ़ाएंगे, सौ का दस प्रतिशत कितना, एक जीरो हटा देंगे दस, तो सौ में दस जोड़ेंगे एक सौ दस। यानी कि पहला साल में अगर हम लोग देखें तो सौ से दस प्रतिशत बढ़ के एक सौ दस हो गया। गए सौ का दस प्रतिशत दस ही होता है, दस बढ़ाएंगे सौ में तो एक सौ दस। फिर से दस प्रतिशत बढ़ाए क्योंकि दो साल का बात किया है, दो साल, एक सौ दस का दस प्रतिशत कितना होगा, यहाँ साफ दिख रहा है ग्यारह। ठीक है गाइस, एक सौ दस का दस प्रतिशत कितना होगा, ग्यारह होगा, तो ग्यारह इसमें ऐड कर देंगे एक सौ दस में एक सौ इक्कीस। यानी कि हमने मान लिया था कि दो साल पहले जो जनसंख्या थी वो सौ थी, और यहाँ बोला दस प्रतिशत बढ़ गई मतलब एक सौ दस हो गई, फिर दस प्रतिशत बढ़ गई एक सौ इक्कीस हो गई। अब यानी कि दूसरा साल बढ़ करके एक सौ इक्कीस हो गई है, यानी अभी एक सौ इक्कीस हो गई है, तो एक सौ इक्कीस बराबर पंद्रह हजार लिख सकते हैं कि नहीं, यानी एक सौ इक्कीस बराबर पंद्रह हजार लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। कैसे, दो साल पहले हमने सौ माना था, दस प्रतिशत बढ़ाया एक सौ दस, फिर दस प्रतिशत बढ़ाया एक सौ इक्कीस, यानी कि दो बार बढ़ करके अभी तक हम लोग पहुंच चुके हैं दो साल से। तो अब क्वेश्चन के अनुसार पॉपुलेशन जो है पंद्रह हजार है, लेकिन हमारे अनुसार दो साल बाद पॉपुलेशन कितना है, एक सौ इक्कीस। तो यानी कि हमारा और क्वेश्चन का बराबर होना चाहिए, एक सौ इक्कीस का पंद्रह हजार, इसीलिए एक का पंद्रह हजार बटा एक सौ इक्कीस। इसीलिए दो साल पहले का, तो दो साल पहले हमने कितना माना था, सौ। जब हमने एक सौ इक्कीस माना तो पॉपुलेशन पंद्रह हजार था, जब हम सौ माने थे उतना तो कितना होगा, तो सौ का हो जाएगा पंद्रह हजार गुना यहाँ हो जाएगा सौ। ओके गाइस, यानी कि आप लोग इसको सॉल्व कर लीजिएगा, ये जो है आंसर है, शायद I think decimal में आए, ठीक है, बट अगर इजी नंबर देता है तो हम लोग आराम से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक। अब एक चीज ध्यान दीजिएगा, यहाँ दस दस बीस प्रतिशत लेके घटाइएगा नहीं, क्योंकि यहाँ पंद्रह हजार का दस प्रतिशत के बारे में नहीं बोल रहा है, यहाँ बोल रहा है दो साल पहले का जितना पॉपुलेशन था उसका दस प्रतिशत बढ़ा, फिर जो आया एक साल पहले फिर उसका दस प्रतिशत बढ़ा। इस चीज को आप ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं, मान लीजिए कि यही बोलता है कि the population of town is fifteen thousand, if it increases ten percent every year, calculate the population after two years. After यानी कि आफ्टर टू ईयर, दो साल बाद पूछता पॉपुलेशन आफ्टर टू इयर्स, यानी दो, दो साल बाद पॉपुलेशन कितना होगा। तो सवाल बहुत ही इजी हो, एकदम हलवा सवाल हो जाएगा। देखिए अभी का पॉपुलेशन कितना दिया हुआ है पंद्रह हजार, हमें मानने की कोई आवश्यकता नहीं, कुछ भी मानने की जरूरत नहीं। हमसे पूछा दो साल बाद। अच्छा बताइए, जब ये पहला साल दस प्रतिशत पहले बढ़ेगा, हमें ये नहीं करना है कि दस दस बीस प्रतिशत तो पंद्रह हजार का बीस प्रतिशत जोड़ देंगे, जी नहीं, पहले पंद्रह हजार का दस प्रतिशत बढ़ेगा, फिर जितना आएगा उसका दस प्रतिशत बढ़ेगा, क्योंकि हर एक साल दस प्रतिशत बढ़ रहा है, तो इसी का नहीं बढ़ेगा, हमेशा पॉपुलेशन इतना ही नहीं है, साल बर साल बढ़ते जाना है। तो पंद्रह हजार का दस प्रतिशत अगर हम लोग देखें तो सिंपल सी बात है, एक जीरो हटाना है, पंद्रह सौ, ठीक है। तो पंद्रह हजार में पंद्रह सौ अगर हम लोग जोड़ देते हैं तो कितना हो जाएगा, पंद्रह हजार प्लस पंद्रह सौ यानी कि सोलह हजार पाँच सौ, पंद्रह हजार एक हजार सोलह हजार पाँच सौ यानी सोलह हजार पाँच सौ, यानी कि दस प्रतिशत बढ़ने पे सोलह हजार पाँच सौ हो गए, ठीक है। फिर दस प्रतिशत बढ़ेगा, फिर दस प्रतिशत बढ़ेगा, मतलब कितना बढ़ेगा, दस प्रतिशत बढ़ेगा तो सोलह हजार पाँच सौ का दस प्रतिशत कितना होगा, देखिए एक जीरो हटाएंगे सोलह सौ पचास, तो इसी में क्या करना है आपको सोलह सौ पचास ऐड कर देना है, जीरो पाँच छः पाँच ग्यारह एक आठ नौ छः सात एक आठ। देखिए न्यू पॉपुलेशन जो है हमारा आ गया दो साल बाद इतना, यानी कि पहले हमने पंद्रह हजार में दस प्रतिशत बढ़ाया था सोलह हजार पाँच सौ, फिर दस प्रतिशत इसका निकाला सोलह सौ पचास जो कि इसी में ऐड किया गया, बढ़ाया गया अठारह हजार एक सौ पचास। ये हो गया हमारा दो साल बाद का पॉपुलेशन। चलिए थोड़ा सा और इससे और टफ क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। Ram got two hundred marks and his friend got two hundred twenty marks. Calculate how much percent Ram How much percent less marks, less marks, हम calculate how much percent less marks got by Ram with respect to his friend. Guys यहाँ पे क्वेश्चन है, राम दो सौ मार्क्स पाता है लेकिन उसका फ्रेंड दो सौ बीस मार्क्स पाता है। आपसे पूछा गया है कि बताइए उसका जो फ्रेंड यानी राम, राम से वो कितना Percent कम मार्क्स लाता है। अगर हमसे सिंपल पूछता ना कि बताइए कितना कम मार्क्स लाता है, यहाँ साफ साफ दिख रहा है राम दो सौ लाता है, उसका फ्रेंड दो सौ बीस लाता है, मतलब राम बीस नंबर कम लाया। तो ये जो बीस नंबर कम लाया ना, इसको आपको प्रतिशत में चेंज करना है। किससे कम लाया है? अपने दोस्त से कम लाया है, यानी उसके दोस्त के रिस्पेक्ट में आपको बीस मार्क्स का Percentage निकालना है। तो सिंपल सी बात है, कितना कम लाया? बीस। किससे कम लाया? दो सौ बीस से गुना सौ, यानी जिसके रिस्पेक्ट में पूछेगा ना उसी को यहाँ पे नीचे रखना है, जो काट देना है दो से ग्यारह बार में, यानी सौ बटा ग्यारह। अगर हम कैलकुलेट करें तो ग्यारह नौ निन्यानवे और एक बटा ग्यारह, यानी इतना प्रतिशत मार्क्स राम जो है अपने दोस्त से कम लाया। बहुत ही आसान सा सवाल है। आगे देखते हैं, धीरे धीरे हम लोग टफ क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ेंगे और आपको आगे trick भी बताई जाएगी एकदम कैसे विद इन सेकेंड हम सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा, कहीं जाइएगा नहीं। और अगर कोई दिक्कत होता है, कोई क्वेश्चन अगर समझ में नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख करके बताएं, ताकि मैं आपका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन एट अ टाइम कर सकूं और जल्द से जल्द कर सकूं। ओके गाइस, देखिए, Mohan's income is twenty thousand. Uh, In first year his income increases by ten percent and then again in second year it increases by twenty percent. Calculate his new income. New income after two years, यानी दो साल बाद उसका इनकम क्या हुआ। देखिए यहाँ पे क्या बोला गया है, मोहन का इनकम बीस हजार है, पहले साल उसका दस प्रतिशत बढ़ जाता है, फिर बीस प्रतिशत बढ़ जाता है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, न्यू इनकम निकालने के लिए पहले दस प्रतिशत बढ़ाएंगे, जितना आएगा फिर उसका बीस प्रतिशत बढ़ाएंगे, ठीक है। तो बीस हजार का दस प्रतिशत कितना होगा, यहाँ से आप देख सकते हैं एक जीरो हटा देंगे दो हजार होगा। फिर दो हजार का बीस प्रतिशत कितना होगा, एक मिनट गाइस देखिए अभी का इनकम जो इसका दिया हुआ है वो बीस हजार दिया हुआ है, ठीक है। अभी का इनकम जो कितना दिया हुआ है इसका बीस हजार दिया हुआ है, यानी बीस हजार दिया हुआ है तो कितना बढ़ गया है दस प्रतिशत, दस प्रतिशत बढ़ गया है मतलब दस प्रतिशत से कितना है दो हजार, यानी इसका इनकम कितना हो, हो जाएगा बीस हजार में इसका दस प्रतिशत बढ़ गया है मतलब कि दो हजार बढ़ गया है, तो बीस हजार ये हो गया आपका बाईस हजार इसका इनकम। हाँ, दस प्रतिशत बढ़ा मतलब कितना बढ़ा दो हजार बढ़ा, तो बीस हजार पहले था दो हजार अभी बढ़ा बाईस हजार, लेकिन फिर इसकी इनकम बीस प्रतिशत बढ़ जाती है, ठीक है। तो अब इसका पहले हमें बीस प्रतिशत निकालना और इसी में बढ़ा देना है, तो बाईस हजार का बीस प्रतिशत कितना होगा, तो देखिए दस प्रतिशत अगर निकालेंगे तो ये हो जाएगा बाईस सौ, बाईस सौ हो जाएगा। दस प्रतिशत अगर बाईस सौ है तो बीस प्रतिशत बाईस दूना चौवालीस सौ, दस प्रतिशत अगर बाईस सौ है तो बीस प्रतिशत कितना हो जाएगा चौवालीस सौ, इसमें बढ़ा देना, तो इसमें हम ऐड कर देंगे अगर चौवालीस सौ तो कितना हो जाएगा जीरो जीरो चार छः दो, यानी कि इसका इनकम कितना हो गया दो साल बाद छब्बीस हजार चार सौ। बहुत ही इजी trick है गाइस, आप लोग इसको समझिएगा। या फिर अगर आप लोग इसको और भी मेथड से अप्रोच करना चाहते हैं तो बहुत सारे मेथड है, एक मेथड मैं और बता रहा हूँ। देखिए अभी इनकम इसका बीस हजार है, अभी इसको आप वहीं छोड़ दीजिए, आप इनकम मान लीजिए अभी उसका कितना है सौ है, पहला साल कितना बढ़ा दस प्रतिशत, तो इसका इनकम हो गया एक सौ दस। फिर इसका बढ़ा बीस प्रतिशत, यानी एक सौ दस का बीस प्रतिशत कितना हो जाएगा, एक सौ दस का दस प्रतिशत ग्यारह, तो बीस प्रतिशत बाईस, यानी एक सौ दस का बीस प्रतिशत आपका बाईस आ रहा है। इसमें आप ऐड कीजिए तो हो जाएगा ये एक सौ दस प्लस बाईस एक सौ बत्तीस। अब डायरेक्ट आप लोग लिख सकते हैं एक सौ अगर सौ बराबर बीस हजार है, सौ बराबर कितना है बीस हजार है, तो एक बराबर हो जाएगा बीस हजार बटा सौ, और इसीलिए एक सौ बत्तीस बराबर तो एक सौ बत्तीस यानी दो जीरो दो जीरो, एक सौ बत्तीस दूना दो सौ चौंसठ, दो सौ चौंसठ फिर दो जीरो आ गया। कुछ लोग क्या करेंगे, कैसे अप्रोच करेंगे मैं बताता हूँ। देखिए एकदम फॉर्मल तरीका जो कि बहुत लेट है, जो क्वेश्चन को अप्रोच बहुत तेजी से कर पाते हैं उनमें और जो एक क्वेश्चन जानते हैं बनाने के लिए उनमें क्या फर्क होता है। देखिए नॉर्मल इसको कैसे बनाया जा सकता है, क्वेश्चन मुझे याद है, मैं थोड़ा इरेज कर रहा हूँ। क्या मानेंगे, देखिए मोहन से इनकम जो है बीस हजार है, तो पहले क्या करेंगे बीस हजार का आराम से दस प्रतिशत निकालेंगे। ये देखिए दो सौ है दो हजार, अच्छा दो हजार बढ़ा तो न्यू इनकम कितना आया, तो बीस हजार, सॉरी बीस हजार होगा प्लस दो हजार, ये देखिए बाईस हजार। फिर इसको ऐसे करेंगे बाईस हजार, इसका बीस प्रतिशत निकालेंगे और फिर इसमें प्लस करेंगे, तब तक बहुत टाइम लग जाएगा। जी नहीं, हमें pen का यूज करना ही नहीं है, यहाँ पे बीस हजार का दस प्रतिशत निकालना है, दो हजार आएगा, बाईस सौ हुआ, फिर उसका बीस प्रतिशत निकालना है और इसमें प्लस कर देना है। ये बहुत ही ईजी है गाइस, आप लोग pen के यूज से बचिए और काफी समय आप लोग बचा सकते हैं। अब हम लोग बढ़ते हैं, अब बारी है trick की, कैसे हम लोग trick के माध्यम से बड़े बड़े क्वेश्चन जो अधिकतर एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं वो कैसे सॉल्व हो सकते हैं। ये सब तो जनरल क्वेश्चन था जिसको हम सॉल्व कर सकते थे, लेकिन जो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है उसके तरफ आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए क्या है कि if A's income is बीस percent more than B's income, how much percent B's income is lesser than A's income। यानी आपसे पूछा गया है यहाँ पे कि अगर A का इनकम B के इनकम से बीस प्रतिशत ज्यादा है तो B का इनकम A के इनकम से कितना कम है। एक तो ज्यादा पूछ दिया और आपसे अब पूछ रहा है कि कम कितना होगा ये बताइए, वो भी प्रतिशत में, और शुड कुछ पता ही नहीं चल पाता ऐसे क्वेश्चन का। तो ये बहुत ही आसान तरीके से बन जाएगी। देखिए आप सॉल्यूशन क्या हो जाएगा आंसर, बीस बटा एक सौ बीस गुना सौ, एक जीरो एक जीरो दो छह बारह, यानी सौ बटा छह। ठीक है गाइस, ये कितना आसान सा तरीका है, इसको हम लोग चाहे तो फ्रैक्शन में चेंज कर सकते हैं। कितना आ जाएगा, सोलह होल चार बटा छः प्रतिशत, यानी कि सोलह होल दो बटा तीन प्रतिशत चेंज करना। ठीक है, यानी कि क्या करना है, जब आपको दे दिया जाए कि एज इनकम is बीस प्रतिशत मोर देन बीज इनकम, ज्यादा दे दिया और पूछ क्या रहा है, ध्यान ध्यान दीजिए, कम कम पूछ रहा है, दे दिया है ज्यादा और पूछ रहा है कम, तो जब कम पूछेगा ना तो आप उल्टा कर दीजिए, नीचे में ज्यादा कर दीजिए। अरे नीचे में हम ज्यादा रखेंगे तभी तो कम निकलेगा, है ना, नीचे ज्यादा रखेंगे तभी कम निकलेगा। तो इसका सिंपल सा trick है, जितना भी Percent दिया हुआ है वो बीस लिखिए और यहाँ नीचे में ज्यादा कर दीजिए। तो ज्यादा किसमें करना है, सौ में, प्रतिशत तो पूरा सौ का ही खेल है, प्रतिशत मतलब सौ। तो यहाँ पे आप देख लीजिए कि बीस दिया हुआ था यहाँ पे, अब पूछा था कितना कम है, तो क्या करना है, बीस आप एक सौ बीस, अगर यहाँ दस मानता तो यहाँ कितना होता है एक सौ दस, यहाँ तीस मानता तो यहाँ कितना होता है एक सौ तीस, चालीस मानता तो यहाँ पे कितना होता है एक सौ चालीस। ठीक है, यानी कि आपसे ज्यादा दे दिया, कम पूछ रहा है, तो हमें क्या करना है, उतना बटा सौ प्लस उतना, कम पूछेगा तो नीचे में ज्यादा करके सौ से उधर मल्टीप्लाई कर देना। देखिए अगर मान लीजिए कि नहीं A's income is less than बोल देता, लेस देन, तब सॉल्यूशन कैसे होता, और यहाँ पूछ देता greater than, just getting it reverse, A's income is twenty percent more than और ये तो मोर देन हमने कर लिया था, twenty percent lesser than B's income, then B's income is how much percent B's income is more than. अब देखिए कम का दे दिया, पूछा है ज्यादा का, तो अभी हमने पढ़ा था जब कम का पूछेगा, लेसर दैन का पूछेगा, तब नीचे में ज्यादा करना है। अब जब ज्यादा खुद पूछ रहा है तो नीचे में क्या कर देंगे, कम कर देंगे। किसमें कम करेंगे, सौ में, सौ का ही तो बात है। तो यहाँ ऊपर में बीस लिख देंगे और नीचे में कितना हो जाएगा, सौ में कम करेंगे बीस, अस्सी गुना सौ, यानी कि बीस से चार बार में चार पच्चीस, यानी पच्चीस परसेंट। गाइस बहुत ही ईजी है, आप लोग ऐसे ऐसे क्वेश्चन अगर तीन चार क्वेश्चन सॉल्व करते हो ना तो ये रटा जाएगा, बहुत ही आसान तरीके से बन जाएगा। सोचना ही नहीं है, सोचने से पहले, दिमाग को सोचने से पहले आपका pen चल जाना चाहिए वहां आंसर पर, एकदम हाफ, वन सेकंड भी नहीं लगाना है, हाफ सेकंड लगाना है। और भी मैं trick बताऊंगा कि कैसे ये सब हो रहा है। अब देखिए यहाँ पे क्या बीस प्रतिशत है, बीस प्रतिशत को अगर हम लोग फ्रैक्शन में चेंज करेंगे ना तो ये हमारा आ जाएगा वन बाई फाइव। अब पूछेगा कि वन बाई फाइव बीस प्रतिशत ज्यादा है, आ, कम है, मतलब वन बाई फाइव कम है, तो ज्यादा कितना होगा, तो ज्यादा करने के लिए वन बाई फाइव है तो हो जाएगा वन बाई फोर, अगर वन बाई फोर रहता तो हो जाता आंसर वन बाई थ्री, अगर वन बाई थ्री रहता तो हो जाता आंसर वन बाई टू, है ना। उसी तरह से अगर यहाँ पर पिछला क्वेश्चन जैसा रहता ग्रेटर देन ज्यादा रहता और कम का पूछता तो वन बाई टू रहता तो वन बाई थ्री हो जाता, वन बाई थ्री पूछता तो one by four, one by four तो वन बाई फाइव, ऐसे है। इन फ्रैक्शन में और आसान हो जाता है, बट हम लोग Percentage तक ही सीमित रखेंगे, वो हम लोग आगे पढ़ेंगे Percentage टू फ्रैक्शन और फ्रैक्शन टू Percentage, उसका अलग से क्लास दिया जाएगा। देखिए तो ज्यादा कम वाला अगर रहा खेल तो बीस प्रतिशत है, यहाँ पे आपसे पूछा गया मोर देन, तो यहाँ डिनोमिनेटर में कम कर दीजिएगा, यानी बीस बटा अस्सी गुना सौ आंसर दे दीजिएगा, ठीक है। अब आता क्या है और क्वेश्चन किस तरह से है देखें, और ज्यादा कम वाला मैं दिखाता हूँ। The price of sugar is increased by ten percent. Calculate the reduction in consumption so that expenditure remains same. ठीक है, यहाँ पे बताया गया है कि चीनी का दाम दस प्रतिशत बढ़ गया है, पहले जितना भी था उससे मतलब नहीं है, लेकिन अभी दस प्रतिशत बढ़ गया है, तो आपको बताना है कि हम कितना चीनी कम इस्तेमाल करेंगे कि खर्चा मेरा वही रहे। क्योंकि दस प्रतिशत बढ़ गया है चीनी का दाम, तो चीनी तो हमें कम ही मिलेगा ना। पहले हम सौ रुपये में अगर एक केजी मान लीजिए कि दो केजी चीनी खरीद पाते थे, लेकिन जब पैसा बढ़ जाएगा तो हमें दो केजी चीनी थोड़ी मिलेगी, उससे तो कम ही मिलेगी ना। तो यहाँ बोला जा रहा है कि चीनी का दाम दस प्रतिशत बढ़ गया, तो बताइए हम अपना इस्तेमाल उसको कितना कम कर देंगे कि मेरा खर्चा वही रहेगा।
तो वही फिर से वही आ गया, चीनी के दाम बढ़ गया है तो हम कितना कम करेंगे, कम करेंगे मतलब नीचे क्या करना है, बढ़ा देना है, सौ में गुना सौ। वही तरीका से ये भी क्वेश्चन बन गया, एक जीरो एक जीरो सौ बटा ग्यारह यानी नौ होल एक बटा नौ प्रतिशत आंसर, है ना। बहुत ही काम की चीज है। यानी यार चीनी का दाम बढ़ गई थी, हमें पूछ रहा था खर्चा कितना कम करना पड़ेगा, तो सिंपल सी बात है दस बटा एक सौ दस, यानी कम करना पड़ेगा मतलब नीचे में बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। so, अगर किन्हीं को दिक्कत है तो आप मुझे पर्सनली कमेंट करके पूछ सकते हैं कि सर ये फॉर्मूला कहाँ से आया, कैसे आया, मुझे नहीं समझ में आया, तो मैं बताऊंगा, या फिर वीडियो पॉज करके आप लोग समझ लें, ठीक है। अगर मान लीजिए ये इंक्रीज की जगह नहीं रहता, इंक्रीज क्या रहता, डिक्रीज रहता, the price sugar is sorry is होता है यहाँ पे decreased by ten percent, calculate the reduction नहीं, calculate the increase in consumption so that expenditure. अब क्या हुआ, चीनी का दाम मान लो कि दस प्रतिशत कम हो गया, अब पूछा है कि खर्चा उतना ही रखना है तो ज्यादा चीनी कितना ले पाएंगे, कितना ज्यादा चीनी ले पाएंगे, तो सिंपल सी बात है ज्यादा के लिए यहाँ पे क्या कर देना है, सौ में दस घटाना है, यानी नब्बे हो जाएगा यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे एक जीरो एक जीरो यानी सौ बटा नौ, यानी ग्यारह होल एक बटा नौ Percent. So easy. कम पूछ कम पूछेगा तो यहाँ पे ज्यादा कर देना है ये वाला, अगर ज्यादा पूछेगा तो ये कम कर देना। यहाँ क्या पूछा है देखिए, इंक्रीज पूछा है यानी ज्यादा पूछा है, तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया, कम कर दिया। अगर पूछ दिया यानी यहाँ कम बताइए, तब यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, ज्यादा करेंगे, कम का ज्यादा, ज्यादा का कम। कहाँ पर खेल करना है, ये सारा खेल कहाँ पर, डिनोमिनेटर में, और सब किसका, सौ का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, और भी हम लोग इंक्रीज डिक्रीज से क्वेश्चन करते हैं। क्या है देखिए, the price of sugar is increased by ten percent and then decrease by twenty percent, calculate the percentage change in the price of sugar. तो आप लोग इसके लिए एक फॉर्मूला लिख लीजिए guys, A plus B plus A B by hundred. बहुत ही काम का, इससे हम लोग कई क्वेश्चन कर सकते हैं गाइस। One minute, देखिए यहाँ पे बोला गया है चीनी का दाम पहले दस प्रतिशत बढ़ा, फिर बीस प्रतिशत घट गया, यानी बढ़ा मतलब कितना, ए बराबर हमें मानना है प्लस दस, फिर क्या बोल रहा है घट गया, यानी बी बराबर माइनस कितना बीस। देखिए हमें फॉर्मूला जो अप्लाई करना है इसमें A plus B plus A B by hundred, यानी कि यहाँ पे बोल रहा है शुगर का दाम जो है वो दस प्रतिशत बढ़ा, मतलब ए बराबर प्लस दस हमें मान लेना है, और फिर बोल रहा है डिक्रीज बाई घट गया बीस प्रतिशत, तो बी बराबर माइनस बीस। अगर यहाँ बोलता है ना अगेन इंक्रीज बाई यानी फिर से बढ़ गया, तो यहाँ पे हम प्लस बीस लेते हैं। अब कुछ नहीं करना है, दस को यहाँ बैठाइए, माइनस दस को इसके जगह पे बैठाइए। देखिए सॉल्व कर दीजिए, दस माइनस बीस प्लस दस गुना माइनस बीस बटा सौ, ठीक है, दस में से बीस कटेगा कितना होगा माइनस दस, ठीक है, और देखिए प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस, और एक जीरो इससे सॉरी ये और एक जीरो ये, नहीं दो, ठीक है गाइस, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ हो जाएगा माइनस दस माइनस दो कितना हो गया माइनस बारह प्रतिशत। माइनस बारह प्रतिशत का मतलब क्या समझेंगे, बारह प्रतिशत घट गया, यानी चीनी का ओवरऑल प्राइस में कितना का बदलाव हुआ, बारह प्रतिशत डिक्रीज का, माइनस में हमारा आंसर आया ना डिक्रीज का। इसी तरह से और भी क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। देखिए बोल दिया जाए the length and breadth of a rectangle is increased by ten percent and twenty percent respectively. Calculate the percentage change in its area. ठीक है, आपसे पूछा गया यहाँ पे क्वेश्चन, एक रेक्टेंगल है जिसकी लंबाई दस प्रतिशत बढ़ गई है, अब चौड़ाई बीस प्रतिशत बढ़ गई, तो आपको पूछना है कि बताना है कि एरिया में कितना का बदलाव होगा, कितना प्रतिशत का बदलाव होगा। तो सिंपल फिर से देखिए गाइस, यहाँ पे दोनों जगह बढ़ गई है, यानी ए बराबर भी हमारा प्लस दस प्रतिशत और बी बराबर भी प्लस दस प्रतिशत, सॉरी प्लस बीस प्रतिशत। तो प्लस है तो हमें टेंशन ही नहीं है, सिंपल सी बात है, A plus B plus A B upon hundred, यानी कि ए के जगह दस, बी के जगह बीस, प्लस दस गुना बीस बटा सौ, एक जीरो एक जीरो एक जीरो कट गया, बीस दस तीस, और यहाँ पे तो दो आएगा, यानी बत्तीस प्रतिशत आंसर। अभी हम लिख के कर रहे हैं लेकिन हम लोग डायरेक्टली इसको कर सकते हैं क्या, दस प्लस बीस तीस और उधर आएगा तीस दो, तीस दो बत्तीस। तो गाइस बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की तरफ। इसी तरह से और भी क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। देखिए the side of a square is increased by fifty percent, calculate calculate the change percentage change in its area। यानी कि यहाँ बोला गया है कि स्क्वायर यानी वर्ग, जो हिंदी में उनके लिए मैं बता दूं, वर्ग की जो भुजा है वो पचास प्रतिशत बढ़ा दिया गया, तो बताइए कि उसके एरिया पर क्या प्रभाव पड़ेगा। Guys one minute, sorry disturbance के लिए। यहाँ बोला गया है कि जो स्क्वायर का जो साइड है वो पचास प्रतिशत बढ़ा दिया गया, तो उसके एरिया पे क्या प्रभाव पड़ेगा। तो देखिए सिंपल सी बात है, हमारे पास जो फॉर्मूला था वो a plus b plus a b by hundred, यानी कि यहाँ बढ़ने की बात की तो सिंपल से ए की जगह पचास लिखेंगे और बी के जगह भी हम लोग पचास ही लिखेंगे, क्योंकि स्क्वायर में कोई लेंथ ब्रेथ नहीं होता है, साइड होता है। लेंथ जितना बड़ा होता है उतना ही बड़ा ब्रेथ होता है, यानी पचास प्रतिशत ये बढ़ा तो ये भी पचास ही प्रतिशत बढ़ेगा। ओके गाइस, तो ए पचास बी पचास प्लस पचास गुना पचास बटा सौ। देखिए सौ तो सिर्फ इसी के नीचे, इसलिए ये कटेगा, पचास पचास सौ और पच्चीस पच्चीस, सौ प्लस पच्चीस एक सौ पच्चीस प्रतिशत, यानी कि its area will be increase by one hundred twenty five percent, यानी इसका जो क्षेत्रफल में बदलाव आएगा वो एक सौ पच्चीस प्रतिशत क्या होगा, बढ़ेगा घटेगा, बढ़ जाएगा। यहाँ हमारा आंसर प्लस में आया, यहाँ ना तो माइनस में नहीं आया, प्लस छुपा हुआ है। ओके आगे बढ़ते हैं। इसी तरह से हम लोग सर्किल का देख सकते हैं। अगर बोला जाए मान लीजिए सर्किल का जो रेडियस है, यानी the radius of a circle is increased by sixty percent, sixty percent, calculate the percentage change in its area। यानी कि देखिए यहाँ पे कितना बढ़ रहा है, साठ परसेंट, तो आंसर हमारा हो जाएगा साठ प्लस साठ प्लस साठ गुना साठ बटा सौ, एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो, साठ साठ एक सौ बीस और छः छः छत्तीस, यानी कि एक सौ बीस प्लस छत्तीस, यानी हमारा हो जाएगा छः तीन दो पाँच एक सौ छप्पन परसेंट आंसर ये हो गया। यानी क्षेत्रफल में कितना का बदलाव आएगा, एक सौ छप्पन प्रतिशत का, यानी कि its area will be increase by one hundred fifty six percent. Okay guys, अब हम लोग और भी क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। देखिए एक और क्वेश्चन आया, अगर जिनको सम, थोड़ा मैं फास्ट चल रहा हूँ, जिनको समझ में नहीं आ रहा प्लीज वो मेन्यू आइकन पे क्लिक करके आप स्पीड कम कर लें, या फिर जिनको लग रहा है कि मैं स्लो जा रहा हूँ, ठीक से समझ में आ रहा है, वो अपना स्पीड बढ़ा सकते हैं वहां से, प्लेबैक स्पीड।
और गाइस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, जितने लोग भी देख रहे हैं प्लीज चैनल को लाइक कर दें। देखिए, a student got one hundred eighty-five marks and failed by uh, fifteen marks. If the pass percentage is forty, then calculate the maximum marks of that exam. यानी कि यहाँ पर बोला गया है कि एक स्टूडेंट एक सौ पचासी मार्क्स लाता है और पंद्रह मार्क्स से फेल हो जाता है। कितना लाता है? एक सौ पचासी मार्क्स और पंद्रह मार्क्स से फेल हो जाता है। अगर उसे पास होने के लिए कितना Percent मार्क्स चाहिए था? चालीस Percent मार्क्स चाहिए था। तो बताइए कि अगर उसे पास होने के लिए चालीस प्रतिशत मार्क्स चाहिए था तो टोटल मार्क्स कितना था जिसका एग्जाम हुआ था? तो सिंपल सी बात है, अगर एक स्टूडेंट एक सौ पचासी मार्क्स लाता है, पंद्रह प्रतिशत मार्क्स से फेल हो जाता है, यानी कि उसको पंद्रह मार्क्स और लाने थे पास होने के लिए, यानी एक सौ पचासी प्लस पंद्रह दो सौ मार्क्स। यहां से हम निकाल लें कितना, क्या निकाल लें, पास मार्क्स कितना था दो सौ। लेकिन क्वेश्चन बोल रहा है कि ये तो चालीस प्रतिशत था, पास Percentage कितना था चालीस। हमारे हिसाब से आया पास मार्क्स दो सौ था, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि नहीं चालीस प्रतिशत था, तो मतलब चालीस प्रतिशत बराबर कितना दो सौ। इसलिए एक प्रतिशत बराबर हम लोग एक एक नियम से कैलकुलेट कर लेंगे यूनिटरी मेथड से, दो सौ बटा चालीस। और हमेशा हर चीज क्या होता है Percent में सौ Percent, तो सौ Percent निकाल लेते हैं, यानी कि आ जाएगा इसका सौ Percent, दो सौ बटा चालीस गुना सौ, क्या पांच सौ आ गया। No need to use pen and copy, हम लोग ऑलरेडी यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिए एक सौ पचासी प्लस पंद्रह दो सौ मार्क्स आ गया पास मार्क्स। चालीस प्रतिशत अगर दो सौ मार्क्स है, ठीक है, तो दस प्रतिशत कितना हो जाएगा, या फिर अस्सी प्रतिशत कितना हो जाएगा। चालीस प्रतिशत अगर दो सौ है तो अस्सी प्रतिशत चार सौ, अभी भी बीस प्रतिशत घट रहा है हमें, तो चालीस प्रतिशत अगर दो सौ था तो बीस प्रतिशत सौ, उधर चार सौ लाए थे सौ, पांच सौ। ये देखिए अभी आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है क्या मैं बोल रहा हूँ, लेकिन आप लोग एक दो बार अगर इसको सॉल्व करेंगे या फिर खुद से pen कॉपी से बनाएंगे तो अपने आप आइडिया मिल जाती है। Maths हमें प्रैक्टिस और प्रैक्टिस और प्रैक्टिस, यानी we only need practice, सिर्फ और सिर्फ हमें चाहिए प्रैक्टिस। जितना ज्यादा Maths को हम प्रैक्टिस करेंगे उतना ही Maths में ब्रिलियंट होंगे। सिर्फ क्वेश्चन इसको हम लोग Ssc साइंस के जैसे नहीं पढ़ सकते, आपको pen इस्तेमाल करना ही होगा, दिमाग लगाना ही होगा, प्रैक्टिस करना ही होगा, तभी हम लोग आगे बढ़ पाएंगे। एक क्वेश्चन और है, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैक्सिमम टाइप के क्वेश्चन को कवर कर लूँ, Percentage में जितने तरह के क्वेश्चन आते हैं सबको कवर कर लूँ, इसलिए गाइस वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, आप लोग बोर ना फील करें और एक बार वीडियो देख लेंगे उसके बाद आप लोगों को समझ में आने लगेगा, जिनका Maths वीक है उनके लिए भी। देखिए मान लीजिए यहाँ पे एक क्वेश्चन है, Twenty percent students got failed in maths and forty percent students failed in science. If fifteen percent students failed in both the subjects, then calculate percentage of students who passed both subjects. यानी कि यहाँ पे क्या है कि वो जो हिंदी से उनके लिए मैं समझा दे रहा हूँ, बीस प्रतिशत स्टूडेंट जो है, कितने स्टूडेंट थे मुझे नहीं पता, हमें नहीं मालूम, मालूम करना भी नहीं है हम लोगों को। बीस प्रतिशत स्टूडेंट Maths में फेल हो गए, चालीस प्रतिशत स्टूडेंट साइंस में फेल हो गए और पंद्रह प्रतिशत स्टूडेंट दोनों में फेल हो गए। ठीक है, ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है, कई बार पूछा गया है कंपटीशन में, चाहे किसी भी तरह का कंपटीशन है, S S C, railway, bank, Cgl या फिर sainik_school, navodaya, Netarhat, कई बार रिपीटेड है। तो आप देख लीजिए कैसे बनेगा। तो इसको हम लोग वेन डायग्राम की मदद से सॉल्व कर पाएंगे। यहाँ बोला गया बीस प्रतिशत स्टूडेंट किसमें फेल हुए, Maths में, चालीस प्रतिशत स्टूडेंट साइंस में। थोड़ा सा मैं इरेज कर रहा हूँ, देखिए हम लोग वेन डायग्राम की मदद से इसको कैसे सॉल्व कर पाएंगे। मान लेते हैं ये Maths के लिए, Maths में कितने Percent स्टूडेंट फेल किए, बीस प्रतिशत, और दोनों में, यानी ये मान लेते हैं Maths का है और ये साइंस का है, ये वाला बाउंड्री Maths का है और ये वाला बाउंड्री साइंस का है। साइंस में कितने, चालीस प्रतिशत फेल किए हैं और ये दोनों में जो दोनों में आ रहा है उसमें पंद्रह प्रतिशत स्टूडेंट है। ठीक है, अब ये ये हमें बताइए कि अगर पंद्रह प्रतिशत दोनों में किए हैं और कुल मिला के अगर Maths में बीस प्रतिशत, तो सिर्फ Maths में कितने फेल किए, यानी ये वाला पोर्शन कितना, अगर ये पंद्रह प्रतिशत है तो बीस में पंद्रह घटाएंगे तो सिर्फ Maths में पांच प्रतिशत, चालीस में पंद्रह घटाएंगे तो सिर्फ साइंस में कितना, पच्चीस प्रतिशत। क्या करना है आपको ना, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाता है फिर से, तो यहाँ पे देख लीजिए कि दोनों में कितने हैं, बोथ, यानी दोनों में पंद्रह परसेंट फेल किए तो बीस में पंद्रह घटा दीजिए पांच आ जाएगा, चालीस में पंद्रह घटा दीजिए पच्चीस आ जाएगा, और सबको जोड़ दीजिए पच्चीस, और ये वाला भी काउंटिंग होगा पंद्रह, यानी सिर्फ ये जो था पच्चीस, सिर्फ ये पंद्रह और सिर्फ ये पांच, कितना हो जाएगा पच्चीस प्लस पंद्रह चालीस और पांच पैंतालीस, यानी कि पैंतालीस परसेंट स्टूडेंट फेल कर चुके हैं। तो टोटल पास कितने हुए दोनों सब्जेक्ट में, तो सौ में से माइनस कर दीजिए, Percentage हमेशा सौ का खेल होता है, तो सौ में से अगर हम लोग पैंतालीस माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा पचपन। ये क्वेश्चन का यही तरीका है गाइस, आप ये अप्रोच करने का, आप समझ लीजिएगा। यहाँ जितना भी दोनों में दिया रहेगा पहले दोनों में घटा लीजिएगा और फिर जितना आएगा इससे उसको, फिर जितना आएगा पंद्रह परसेंट घटा इसको और ये पंद्रह ऐड कर लीजिए, जितना आ जाएगा। यानी कि यहाँ पे हमारा आया था पैंतालीस परसेंट, यानी पैंतालीस परसेंट स्टूडेंट जो थे वो फेल कर चुके थे और सौ में से पैंतालीस घटाएंगे पचपन परसेंट स्टूडेंट पास कर गए। ओके गाइस, तो हमारा class लगभग लगभग खत्म हो चुका है। मैं एक क्वेश्चन छोड़ रहा हूँ आपके लिए, आप लोग इसे सॉल्व करके मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर बता दीजिएगा, और अगर नहीं सॉल्व हो पाता है तो मैं अगले वीडियो में मैं बता दूंगा। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है, the price of the price of rice is increased sorry decreased by ten percent enables a person to buy six point two kilograms more rice in two hundred seventy-nine rupees. Calculate the original price and reduced price of the rice per kg. देखिए गाइस, यहाँ पे आपको बताना है कि चावल का दाम दस प्रतिशत कम हो गया है। सो एक आदमी दो सौ उन्यासी दो सौ उन्यासी रुपीज में छह पॉइंट दो केजी ज़्यादा चावल खरीद पाता है। तो आपको बताना है इसका पहले का प्राइस यानी ओरिजिनल प्राइस और घटा हुआ प्राइस। गाइस इस क्वेश्चन को आप जरूर सॉल्व कीजिए और हमें कमेंट बॉक्स में बताइए इसका आंसर। आपका जवाब का मुझे इंतजार रहेगा और मैं class खत्म कर रहा हूँ। Thank you, all the best. और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और हमारे चैनल पे बने रहें अगली वीडियो के लिए। मैं इसका सॉल्यूशन अगले वीडियो में जरूर दूंगा और अगर आपसे हो पाते तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर इसका सॉल्यूशन करें। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस, जो एल पी और अदर गवर्नमेंट एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं, जिनका एग्जाम इक्कीस जनवरी से तेईस जनवरी के लिए, उनके लिए स्पेशल वीडियो चलाया जा रहा है। साइंस का भी वीडियो है, आप प्लेलिस्ट चैनल पे विजिट करें, प्लेलिस्ट में जा करके साइंस का वीडियो सर्च कर लें, आपको जरूर मिलेगा, ठीक है। और मेरी शुभकामनाएं आपके साथ, आप एल पी में सफल हो। Thank you, all the best, आपका दिन शुभ हो।